तो हेलो दोस्तों, मैं हूं हफीज़ और आप देख रहे हैं GupShup With Hafeez. तो दोस्तों, state of siege temple attack Zee5 पे मैंने देख ली है और ये फिल्म देखने के बाद मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि thank you for this movie. जी हाँ दोस्तों, कई दिनों बाद एक ट्रू इंसिडेंट पे आधारित एक फिल्म मुझे काफ़ी पसंद आई। और दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म की तो Akshay Khanna, Gautam Rode और Vivek Dahiya से सजी ये फिल्म गुजरात के अक्षरधाम मंदिर में हुए आतंकवादी हमले पर आधारित है। इस मूवी से पहले हमें स्टेट ऑफ सीज 26/11 जैसी वेब सीरीज देखने को मिली थी। और दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म की स्टोरी की तो फिल्म की स्टोरी शुरू होती है गुजरात के कृष्णधाम मंदिर से, जहां कई सारे परिवार अलग-अलग शुभ वजहों के वजह से दर्शन करने आते हैं और कुछ लोग वहीं मंदिर में काम करते हैं। और इसके बाद अचानक आतंकवादी हमला हो जाता है और लोग इससे कैसे बचते हैं, किस परेशानियों से गुजरते हैं और कितने लोग इसमें जान गंवा देते हैं और, और कैसे एनएसजी इस मिशन में इंगेज होके लोगों की जान बचाती है और इसके अलावा लोग कैसे मजबूर हो जाते हैं देशद्रोह करने के लिए, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। और अगर बात करें state of siege temple attack की तो इस फिल्म में एक्शन है, इमोशन है, दर्द है और देशभक्ति की भावना भी दिखाई गई है। और कई कई जगहों पे ये फिल्म आपको हैरान कर देगी और चौंका देगी। और जैसा आप इस फिल्म के बारे में सोच रहे हैं, ये फिल्म उसका एकदम उल्टा करती है। और फिल्म के एक्शन के बारे में अगर बात करूं तो अचानक से होने वाले फिल्म में एक्शन आपको कई जगहों पे हैरान कर देती है। और अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो Akshay Khanna ने हर बार की तरह इस बार भी हमें काफ़ी इम्प्रेस किया है और उन्होंने अपना रोल पूरी तरीके से जस्टिफाई किया है। और अगर बात करें Gautam Rode की तो वो इस फिल्म में छोटे से रोल में भी काफ़ी जमे हैं। उनका किरदार मेजर समर का है, लेकिन मुझे लगता है कि उनके इस किरदार को और भी अच्छे तरीके से दिखाया जा सकता था, क्योंकि एक सीन में जब उनकी वाइफ मां बनने वाली होती है और उन्हें उसे छोड़कर मिशन पर जाना होता है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि ये सीन काफ़ी छोटा था, ये सीन थोड़ा और बड़ा होता तो इसमें कुछ इमोशनल टच डाले जा सकते थे। और अगर बात करें Vivek Dahiya की तो उनका काम भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और फिल्म में एक सीन है जहां एक लेडी के हस्बैंड और उनकी मदर मर जाती है और जिस एक्सप्रेशन से वो उन्हें देखते हैं, भाई उनके चेहरे पे मायूसी साफ झलकती है। लेकिन यहाँ पे मैं स्पेशल मेंशन करना चाहता हूँ उन चारों एक्टर्स को जिन्होंने आतंकवादियों का कैरेक्टर किया है। भाई उनका नेगेटिव रोल होने के बावजूद उनका परफॉर्मेंस काफ़ी काबिल तारीफ है। और जिस तरीके से उन चारों ने टेररिस्ट के कैरेक्टर में घुस के काम किया है, भाई देख के सच में लग रहा था कि उन्हें मार दिया जाए। और इनके अलावा SamirSoni, abhimanyu singh का भी काम मुझे काफ़ी सही लगा। और अगर बात करें डायरेक्शन की तो ken ghosh का डायरेक्शन भी काफ़ी अच्छा है और उन्होंने एक अच्छी फिल्म डायरेक्ट की है। और इसके अलावा अगर बात करें फिल्म के बैकग्राउंड स्कोर की तो बैकग्राउंड स्कोर सिंपल सा है। इसमें ज़्यादातर फाइट सीन्स में आपको सिर्फ बुलेट्स और फायर की साउंड सुनने को मिलेंगे। फिल्म का रन टाइम कम होने की वजह से फिल्म का स्क्रीन प्ले काफ़ी अच्छा है और फिल्म आपको कहीं पर भी बोर नहीं करेगी। तो ऑल इन ऑल मैं इस फिल्म को दूंगा 3.8 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मुझे ये फिल्म काफ़ी पसंद आई। आपने अगर ये फिल्म देख ली है तो कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये फिल्म कैसी लगी। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। Till then take care, bye bye.